महेंदर अपनी पत्नी हेमलता के साथ एक छोटे से शहर में रहता था महेंदर बहुत ही गरीब था और उसकी पत्नी हेमलता काफी समय से बीमार चल रही थी महेंदर के अपने आठ बच्चे थे जिसकी वज़े से महेंदर को घर चलाना बहुत ही भारी पड़ता था वे दिन रात काम करके भी उतने पैसे नहीं कमा पाता था जिससे कि वो अपने आठ बच्चों को भर पेट खाना खिला सके और अपनी बीमार पत्नी का ठीक से इलाज करा सके एक रोज महिंदर काम करके घर लोटता है तो देखता है कि उसके घर में उसके आठ बच्चों के साथ दो और बच्चियां खेल रही हैं महिंदर गुस्य से अपनी पत्नी से कहता है ये दो बच्चियां कहां से उठा लाई हो अजी, मेरी बहन के मरने के बाद से जी जाजे की हालत काफी खराब हो गई है जिसकी वज़े से उन्हें अस्पताल में भरती होना पड़ रहा है तो ऐसे में वो अपने दोनों बच्चियों को हमारे पास छोड़ गए हैं अरे हमारे खुद के आठ बच्चे कम थे जो अब इन दोनों को और पा लो मैं तो पहले ही आठ बच्चों का ठीक से पेट नहीं भर पा रहा हूँ अब इन दोनों का पेट कैसे भर पाऊंगा पहले ही पड़ास के लोग और बाकी सब लोग मेरा मजाग उडाते हैं कि देखो आगे आठ आठ बच्चों का बाप और अब तो सब मुझे दस बच्चों का बाप कहकर चड़ाएंगे अरे जरा अपनी हालत देखो बीमारी के कारण खुद तो हर वक्त चार पाई पर पड़ी रहती हो और मैं सारा दिन धूप में पिस्ता हूँ अजी आप ऐसे क्यों बोल रहे हो अजी जैसे हमारे आट बच्चे पल गए वैसे ही ये भी पल जाएंगे आप ऐसे गुस्सा न करो इन बच्चों का पेट भरने के लिए दिन भर मेरी क्या हालत होती है ये बस मैं ही जानता हूँ कभी कभी तो लगता है कि कहीं दूर भाग जाओ अजी आप ऐसे न बोलो और मुस्सिक वादा करो कि मेरे मरने के बाद आप हमेशा इन दस बच्चों का पूरा खयाल रखोगे महिंद्र हेमलता की एक नहीं सुनता और वहां से चला जाता है उसके जाते ही हेमलता की बीमारी की वजह से मौत हो जाती है हमलता की मौत को कुछ दिन बीच जाने के बाद से घर के हालत और बिगड़ने लगते हैं घर में खाने का सभी सामान खत्म होने लगा था तभी महिंद्र के सबसे बड़ी बेटी रेश्मा एक धाबे पर बरतंद होने का काम करने लगती है तभी महिंद्र वहां से गुजर रहा होता है कि उसकी नजर अपनी बेटी पर पढ़ती है रेश्मा बेटी, तुम इस धाबे पर लोगों के जोटे बरतंदो रही हो और क्या करती पिता जी, घर में खाने को कुछ भी नहीं बचा है तो मैं अपने भाई बेनों को भूका नहीं देख सकती बस उनका पेट भरने के लिए मुझे ये काम करना पढ़ रहा है अपनी बेटी की बात सुन महिंद्र की आँखों में आसू भराते है मैं अपनी जिम्मेदारी से बचकर भाग रहा था आज से मैं बहुत महिंद्र मजदूरी करूँगा पर कभी भी अपने बच्चों को भूका नहीं सोने दूँगा भले ही मैं मर भी क्यों न जाऊं पर मैं अपनी जिम्मेदारी से कभी पीछे नहीं अटूँगा फिर क्या था? महिंद्र अपनी काम पर जाता है और खूब महनत करता है पूरा दिन काम करने के बाद महिंद्र का मालिक जैदेव उसे काम करने के बस 200 रुपे ही देता है मालिक ये तो आपने मुझे मेरे काम के बहुत कम पैसे दिये है इतने पैसों में मैं अपने बच्चों का पेट कैसे भर पाऊंगा अरे तो क्या मुझसे पूछ कर दस बच्चे पैदा किये थे और पैसे तो तुम्हें इतने ही मिलेंगे अगर ज्यादा पैसे चाहिए तो काम भी ज्यादा ही करना होगा दस बच्चों का पेट भरना है, तो कल से टाइम पर काम पे आ जाना महिंद्र को जैदेव पर बहुत गुस्ता आता है, पर वो उसे कुछ बोले बिना ही वहां से चल देता है और सड़क पर चलते चलते सोचने लगता है महिंद्र ऐसे सोचता हुआ चला ही जा रहा होता है, कि तभी सामने से तेजी से एक ट्रक आता है और महिंद्र को टक्कर मार कर वहां से निकल जाता है ट्रक से टक्कर लगते ही महिंद्र की वहीं पर मौत हो जाती है और वो एक डरावना भूत बन जाता है ए बगवान ये क्या कर दिया तुने अब मैं अपने बच्चों का पेट कैसे भरूँगा मैंने अपनी बेटी से वादा किया था कि मैं बाप होने की पूरी जिम्मेदारी निबाऊंगा मैं कभी भी उन्हें भूका सोने नहीं दूँगा हाई रे अब मैं क्या करूँ फिर पिताजी आप आगे मैं कब से आपका इंतिजार कर रही थी बेटी तुम बच्चों को खाना खिला देना और खुद भी खा लेना मुझे भूग नहीं है इसलिए मुझे ऐसा बोलकर महेंदर अपने सभी बच्चों के पास जाता है उन्हें प्यार करता है और उसके बाद चार बच्चों ने रात भर तुमको सोने नहीं दिया तभी तो आखें एकदम लाल हो गई है अब दस बच्चे पैदा करोगे तो ये सब तो जहलना ही पड़ेगा ही एक तो बेचारी महेंदर भाय की पत्नी नहीं रही फिर ऐसे में बेचारे महेंदर को ही इतने सारे बच्चों को बोज कहा अरे तू तो खुद इस धर्ती पर एक बोज है और अगर आज के बाद तूने मेरे दस बच्चों को लेकर मजाग उड़ाया ना तो मैं तेरा खून पी जाओंगा अरे महेंदर ये क्या कर रहा है तू तेरे अंदर कोई आत्मा वात्मा तो नहीं आ गई जो मैं महेंदर नहीं बलकि महेंदर का भूत हूँ इसे तो मैं बाद में सबक सिखाऊंगा फिलाल तो मुझे काम पर लग जाना चाहिए ऐसा बोलकर महेंदर काम पर लग जाता है और अपनी भूतिया शक्ती से एक के बाद एक भारी भारी अनाच की बोरी अपनी कमर पर रखक जैदेव अपने दोस्त गुलाब से कहता है। जब रात हुई तो महिंदर भी जैदेव से अपने काम के पैसे मांगने उसके पास जाता है। जाहिए आप ले लो पर मेरी जान बक्ष दो। तुने बहुत मजाक उड़ाया था ना मुझे दस बच्चों का बाप बोलकर मेरे बच्चों को चिल्लड पार्टी बोलकर अब देख मैं तेरा क्या हाल करता हूँ। फिर भूत जैदेव के सारे पैसे ले लेता है और उसके बाद उसे गला दबा कर मार डालता है। की तस्वीर के सामने अपने भूत या रूप में आकर उससे बात करने लगता है। पिता जी आप एक भूत हैं। मैंने आपके सारी बाते सुन ली हैं। आप हमें छोड़कर कहीं नहीं जाओगे ना पिता जी। मेरी बेटी तुम बहुत समझदार हो पर अब जब तुम्हें सब कुछ पता चल गया है तो मुझे यहां से जाना ही होगा। पर मैं जानता हूँ कि मेरे जाने के बाद मेरी बेटी अपने भाई बेहनों का खुब अच्छे से ख्याल रखेगी। पर मैं तुम से वादा करता हूँ मेरी बच्ची कि जिन्दगी में कभी भी तुम्हें मेरी जरूरत पड़े। तो बस मुझे याद कर लेना, मैं तुम्हारे पास होगा, मैं अपने दस बच्चों का ख्याल हमेशा रखूँगा। ऐसे बोलकर महेंदर वहां से गाइब हो जाता है। रेश्मा उम्र में बड़ी थी और काफी समझदार भी थी। इसलिए वो अपने भाई बहनों का ध्यान अच्छे से रखती थी। और जब भी रेश्मा को अपने पिता की याद आती या महेंदर को अपने बच्चों की य यार हो गए। आपको पता है ना कि कुछ दिनों से आपकी तब्या ठीक नहीं है और डॉक्टर साहब ने आपको आराम करने को काये। पर आप होगी किसी की सुनते ही नहीं। अगर आपको कुछ हो गया तो मेरा क्या होगा। पर टेरी एक बात नहीं सुनने वाले। लो पकड़ो खाने का डिबबा और अपना ध्यान रखना। फिर रमेश रेलवे स्टीशन चला जाता है। रमेश रेलवे स्टेशन पर कुली का काम क्या करता था रमेश का काम बहुत ही महनत वाला था वो दिन भर अपने सर पर कई किलो सामान उठा कर एक प्लेटफॉर्म से दूसरे प्लेटफॉर्म तक ले जाया करता था रमेश की तब यह ठीक नहीं होती इसलिए वो घर जल्दी जाता है नेहा बेटी आज कुछ खास खमाई नहीं हुई है तबियत भी कुछ ठीक नहीं लग रही अभी आराम करता हूं कल सुबह जल्दी काम पर चला जाओं नेहा रमेश का सिर छूकर देखती है और बोलती है हे भगवान पिता जी आपका सिर तो इतना गर्म है जितनी की चाई गर्म होती है इतना तेज बुखार है आपको और आप हो कि सुबह जल्दी काम पर जाने की बात कर रहे हो जब तक आप ठीक नहीं हो जाते आप कहीं नहीं जाओगे बस रमेश नहा की बात नहीं सुनता और सुबह जल्दी उठकर अपने कुली के कपड़े पहन कर तयार हो जाता है और काम पर चला जाता है रमेश को बहुत कमजोरी महसूस होती है लेकिन वो फिर भी सामान सिर पर रखकर ले जाने लगता है कि तब ही रमेश शक्कर खाकर जमी है ही कौन इस दुनिया में जो उन्हें भी आपने अपने पास बुला लिया रमेश को गुजरे हुए कुछ दिन बीच जाते हैं नेहा के पास घर में खाने के लिए अब कुछ भी नहीं बचा था नेहा रोते रोते बोलती है पिता जी जिन्दा थे तो कभी मुझे भूका नहीं सोने देते थे और रोज मेरे लिए कुछ ना कुछ खाने को लाय करते थे नेहा अपने आसू पोच्छती है और बोलती है ऐसे रोने से कुछ नहीं होगा दो दिनों से मैंने कुछ भी नहीं खाया है अब मुझे भी कुछ ना कुछ करना ही होगा नेहा अपने पिता ज कुली दोस्त कालू मोहन वर्टिंग को नेहा को अपनी बड़ी बड़ी आँखों से घूर रहे होते हैं अरे मोहन ये तो अपने रमेश काका की बेटी नेहा है ना जो कुली बनकर सबका सामान ले जा रही है तनिक देखो तो इसे कतनी खब्चूरत सच भाईया ये तो बहुत की घजब की है रहे अरे छिछों सुन्दर लड़की देखते ही बोखला गए जरा ये भी तो देखो कि वो हमारी इलाके में आकर हमारा काम चौपट कर रही है सब को देखो तो पैसे सुन्दर लड़की को देखकर उसी के पास जा रहे हैं और उसी से अपना सामान उठवा और तो और जड़ा सामान उठाने के उसे हमसे भी जादा पैसे मिल रहे हैं पैसे फिर तीनों दोस्त नेहा के पास जाते हैं कालू नेहा से बोलता है अरे तुम तो वही रमेश काका की बेटी हो ना जिनकी कुछ दिन पहले ही मृत्यु हुई थी बहुत ही अच्छे व्यक्ति थे रमेश काका इसलिए तो उनकी बेटी भी बहुत ही अच्छी और सुन्दर है कालू नेहा से बात करते करते उसका हाथ पकड़ लेता है और हंसते हुए बोलता है सच में भागवान ने बहुत ही फुरसत से बनाया है तुम्हें अरे हाथ छोड़ मेरा तेरी खड़े होकर चार बाते क्या सुन्ली मैंने तुने तो मेरा हाथ ही पकड़ लिया चल अब जा यहां से और दुबारा मेरे आसपास भी मत भटकियो अच्छा हमारे ही एरिये में आकर हमें ही धोस दिखाती है ए सुन लड़की यहां से दूसरे प्लेटफॉर्म पर चली जा हां क्यूं जा है इसका हां नेहा यहां नजर ही नहीं आएगी रात को नेहा अपने घर वापस आती है और अपने पास धेर सारे पैसे देखकर बहुत खोश होती है और बोलती है आज तो मेरी बहुत अच्छी कमाई हुई है आज मैं दो दिनों के बाद पेट भर कर खाना खाऊंगी फिर अगले दिन नेहा जल्दी उठकर अपने कुली के कपड़े पहन कर खुशी-खुशी स्टेशन पर नेहा को सामान उठाते देख तीनों दोस्तों को बहुत ही गुस्सा आता है और वो जैसे ही नेहा को अकेला पाते हैं उसे छेरने लगते हैं अरे मेरी रानी काहे इतना भा घव खाती हो जरा तनिक हम तीनों की तरब फी थोड़ा ध्यान दे लो ही भगवान तुम तीनों ने तो हधी कर दी तुम तीनों जाते हो यहांसे हमें शोर मचाकर लोगों को कोई कठा करूँ तब ही टिंकू नेहा का जोर से हाद पकड़लेता है नेहा उन्थ तीनों की इस अगले दिन चुड़ेल एक सुन्दर लड़की का रूप लेकर कुली के कपड़ों में रेलवे स्टेशन पर जाती है सुन्दर लड़की को देखकर वे तीनों दोस्त उसके पास जाते हैं और उसे भी छेड़ने लगते है कालू सुन्दर लड़की का हाथ पकड़ लेता है और हसते हुए बोलता है अरे मेरी सुन्दरी चलो चल कर तुम्हें बढ़ी आसी चाय पिला करना है अरे कम भगत छोड मेरा हाथ अरे कमीने हाथ छोड चोड़ता है कि नहीं रुक ऐसे नहीं मानेगा तो अभी शोड मचा कर सबको बुलाती हूँ और तेरी पिटाई लगवाती हो अरे अरे आप शोड क्यों मचाती हो हम है ना हम चुड़ाते हैं आपका हाथ अरे ओ कालू, तोड़ तेरे इनका हाथ, नहीं तो खामखा ये कुली मैडम जी शोर बचा देंगी फिर चुड़ेल सुंदर लड़की के रूप में बोलती है, आज तो तुमें छोड़ देती हो, पर ऐसी कलती फिर दुबारा मत करना, नहीं तो अच्छा नहीं होगा तुम तीनों के लिए ये याद रखना अरे भाईया, काहे जाने दिया इस कुली सुंदरी को, और जरा इसके तेवर तो देखो, हैं? अरे जाने देना, आखिर कब तक बचेगी हमसे? ऐसा बोल कर तीनों जोर जोर से हसने लगते हैं, फिर चुडेल वहां से चली जाती है और कुली बन कर सबका सामान अपने सिर पर उठा कर ले जाती है कुछी देर में रात हो जाती है और रेलवे स्टेशन पर भी सरनाटा चाने लगता है तभी तीनों दो सुन्दर लड़की के पास आते हैं और बोलते हैं क्योरी कुली, कहां जा रही है? इन में तो बढ़िया कर दिखा रही थी, ले फिर से मैंने तेरा हाथ पकड़ लिया, अब मचा कर दिखा शोर, क्या? तुम तीनों ऐसे नहीं मानोगे, तुम्हें तो सबक सिखाना ही पड़ेगा ऐसे बोलकर चुडैल कालू का गला पकड़ लेती हैं और जोर जोर से हसने लगती है मोहन और टिनको शोर क्ली लड़की से कालू का गला चुड़ाते है, कि तभी कुली सुंदर लड़की से चुडैल के रूप में आ जाती है और जोर से हसते वे बोलती है क्यूरे अब छेड मुझे अरे अब तेरी सिट्टी पिट्टी गुल कैसे हो गई पकड़ ना ले पकड़ मेरा हाथ सुन्दर कुली को चुड़ैल के रूप में देखकर तीनों दोस्तों के होश ओड़ जाते हैं और वो खड़े-खड़े कापने लगते हैं अरे मर गए रे यह जिसे हम सुन्दर कुली समझ रहे थे वो तो दरावनी चुड़ैल लिख ली तरे टिंकू भाग यहां से नहीं ते यह खालू कि तुरह हम दोनों का गला भी तो मोच लेगी अरे भागते कहां हूं अब छेड़ो ने मुझे तुम तीनों के छेड़ने की व से तीनों भागने लगते हैं भागते हुए वे ट्रेन की पट्री पर जा पहुँचते हैं कि तभी कालू का ट्रेन की पट्री में पैर फस जाता है मोहन और टिंकू मिलकर कालू का पैर निकालने लगते हैं कि तभी उन्हें अपनी तरफ ट्रेन आती हुई दिखाई देती ह अरे मर गए रे! अरे मोहन भाई, जल्दी से पट्री से मेरा पैर निकालो! ट्रेन पासा रही है और वो चुडैल भी! फिर मोहन और टिंकु का पैर भी ट्रेन की पट्री में फ़स जाता है अरे भाई ये क्या हो गया अरे हम दोनों का पैर भी पत्री में फस गया अरे ये कैसे हो गया जरूर ये सब उस चुडैल ने किया होगा चुडैल सूर सूर से हसते लगती है हाँ ये सब मैंने किया है अब देखना, तुम तीनों भी वैसे ही मरोगे जैसे मैं मरी थी हमें माफ कर दो चुड़ायल जी, हमसे बहुत बड़ी गलती हो गई आज के बाद फिर कभी किसी लड़की को नहीं छेड़ेंगे हमें माफ कर दो, हमें माफ कर दो तभी ट्रेन वहां आ जाते हैं और तीनों ट्रेन के नीचे आकर मर जाते हैं तीनों की मौल से नेहा की आत्मा को शांती में जाती है और वो वहां से चली जाती है